आज हम आपके लिए तोरई के छिलके की चटनी बनाने की रेसिपी लेकर आए हैं। ये चटनी स्वाद में बहुत चटपटी और तीखी होती है। इसको आप केवल पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, हमें सबसे पहले तुरी के छिलके निकाल लेने हैं। इस तरह से हमें उसके छिलके पूरी तरह से निकाल लेने हैं, वो आसानी से निकल जाते हैं। अगर तुरी बड़ी हो तो आप एक तुरी के छिलके की भी चटनी बना सकते हो या दो छिलके की भी चटनी बना सकते हो। हमें तुरी के छिलके को अच्छे से साफ पानी से धो लेना है। इस तरह से हमें उससे अच्छे पानी निकाल लेना है। अब हम कढ़ाई या पैन गरम करेंगे और उसमें ऑयल डालेंगे। ऑयल डालने के बाद हमें उसमें जीरा डालना है। जीरा डालने के बाद हमें उसमें कड़ी पत्ता डालना है। कड़ी पत्ता डालने के बाद हमें उसमें हरी मिर्च और लहसुन डालना है। ये सब चीज़ें को अच्छे से फ्राई कर लेना है, मतलब भून लेना है। तोरी की चटनी बहुत फास्ट बन जाती है, उसमें हमें देर नहीं लगती। अब हमें उसमें साफ किए हुए छिलके डालना है और छिलके को भी हमें अच्छे से भून लेना है। तो हमें ये छिलकों को कम गैस में भून लेना है। इस तरह से वो आसानी से भून जाते हैं। आप देख सकते हो कितने हरे हरे दिख रहे हैं। हरी सब्जी खाना है हमारे सेहत के लिए बहुत बेहतरीन होता है। अब हम उसमें डालेंगे हरा धनिया। हरा धनिया डाल के हमें अच्छे से उसको मिक्स कर लेना है। दोस्तों, ये तुरे के छिलके पक जाने के बाद हमें उसमें थोड़ा नमक डाल देना है। नमक हमें थोड़ा स्वादानुसार ही डालना है, हमें उसमें ज़्यादा नमक नहीं डालना है, क्योंकि हम कोई भी सूखी सब्जी बनाते तो उसमें नमक हम कम ही डालते हैं। दोस्तों, अब हम सारी चीज़ें को मिक्सी के जार में डाल देंगे और हम दरदरा उसको पीस लेंगे। दोस्तों, हमें इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं होती है। अब हम एक पैन लेंगे, पैन में उसी पैन में हमें ऑयल डालना है। ऑयल डालने के बाद हमें उसमें डालना है तिल, जो वाइट सफ़ेद तिल रहती है वो डालना है। आप जितना अच्छा खाना खाएंगे उतनी ही अच्छी आपकी हेल्थ और इम्यूनिटी हो, होगी। इसमें हरी सब्जियों को खासकर डाइट में शामिल किया जाता है क्योंकि ये पोषक तत्व से भरपूर होते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं इन सब्जियों से ज़्यादा पोषक तत्व इनको छिलकों में होता है। अक्सर हम सब्जी बनाते समय छिलके फेंक देते हैं, वो हमारी सेहत के लिए कमाल हो सकती है। उसी में से एक है तोरई, जिसके सेहत का खजाना छुपा होता है। आप इसकी सब्जी तो खूब बना चुके होंगे, लेकिन आज हम आपको छिलकों की ये तुरई की चटनी, तो हमने तिल में पीसी हुई हरी चटनी और उसमें मूंगफली का पाउडर डाला है। मूंगफली का पाउडर और चटनी हम एक दूसरे में मिक्स कर लेंगे। इस तरह से हमें मिक्स कर लेना है। आप देख सकते हो दोस्तों, ये चटनी बहुत ही बेहतरीन बनती है और ये साइड डिश के लिए भी हम सर्व कर सकते हैं। दोस्तों, हम ये चटनी को चावल या रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत बढ़िया डिश है। दोस्तों, अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी भी अच्छी लगे तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। ऐसे ही खाने का मज़ा लिया।